बक्री खटते समय कैसे पता चलेगा कि वेक्सिंग लगी है या नहीं जानना चाहते हैं देखिए विडियो नमस्कार दोस्तों जो भाई जुड़े हैं उनका भी और जो नए जुड़ने वाले उनका भी तैदिल से धन्यवाद कि आप लोग हमारे चैनल को इतना प्यार महबत दे रहे हैं दोस्तों जब भी आप बकरियां खरीदने जाते हैं और खरीदना तो पढ़ेगा ही पढ़ेगा खरीदने के बाद कई तरह की बिमारियां आ जाती है लाने के बाद और उसमें से ही एक है जो कहर बसाती है जिसका नाम है पिपियार तो जो भी बकरियां खरीदते हैं उसको वेक्सिंग लगी होनी चाहिए कम से कम PPR की तो लगी ही होनी चाहिए लेकिन आप पता कैसे करेंगे की बकरियों को PPR की वेक्सिंग हुई है या नहीं हुई है ये पता करना बड़ा ही खतरनाक होता है जब भी आप बकरियों को देखते हैं खाना पीना सब कुछ अच्छी तरीके से कर रही होती है उसको आप पता नहीं कर पाएंगे कि वेक्सिंग हुई है या नहीं हुई है तो आप पता कैसे करेंगे तो देखिए कुछ ऐसी प्रिक्स है जो पहले नंबर पर वो आती है पसुचिक्चक का सेटिफिकेट अच्छे और बक्री को वेक्सिंग हुई होती है या पसुचिक्चिक्चिक वेक्सिंग करते हैं कई फार्मार बिल दिखा देते हैं कई लेक्टेट्स वेक्सिंग का वैल वगएरा दिखा देते हैं तो लेकिन भाई आज कल हर चीज में ठगी चल रही है तो बच्चे के रहे और बच्च हो जिस पर आप ट्रस्ट कर सकें और जो ट्रस्ट करने वाले हैं वो दो से पांच सो रुपे के लिए इतना बड़ा धोखा हमारे साथ नहीं करेंगे और पशू चिकर्सक सेटिफिकेट देते हैं तो बिना वेक्सिंग लगाए कभी भी नहीं देंगे वेक्सिंग का विल वेक्सिंग का खाली वायल ये सब चीजे बहुत जायदा जरूरी है देखना अब वायल भी नहीं है विल भी नहीं है और ना ही कोई डाक्टरी सेटिफिकेट है ना ही कोई डाक्टर कहने वाला है कि हमने उसको वेक्सिनेशन कर दिया है तो वो जरूरूर जूट बोल रहा है और ये दिक्कत आपके साथ होगी तो हमेशा सतर्क रहें और जिसने जितने पॉइंट बताए गए हैं उन्हें नजर में गड़ा लें और नजर में रखते हुए काम करें और आप कभी भी बकरी को देखकर नहीं पहचान सकते कि उसको वैक्सिन हुई है य नहीं हुई है इसलिए खरीदारी करते समय सतर करें सावधान रहें और साथ में आप विसेश और कारे करें तो फायदा निश्चित होगा आप हमसे जूड का ओनलाइन कलास कर सकते हैं संपून जनकारी ले सकते हैं हर डिजीज हर मेडिसीन के उपर ओनलाइन कलास दी जाती ह हर मेहने चलती है आप बेजिजग जो नमबर स्क्रीन पर देख रहे हैं फोन करके ओनलाइन कलास जोएन कर सकते हैं तो अपने वानिकों में विराम देता हूँ जै जै जोहाद वंदे मातरम